Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, आज हम कर रहे हैं Class-9 का चैप्टर 12 का पार्ट थर्ड। हम पार्ट 2 तक कर चुके हैं जिसमें 58 क्वेश्चंस तक हमारे हो चुके थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के पार्ट थर्ड। भारत के प्रायद्वीपीय पठार के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत के प्रायद्वीपीय पठार का फैलाव कितने क्षेत्र में है? भारत के प्रायद्वीपीय पठार का फैलाव कितने क्षेत्र में है? तो कितने क्षेत्र में है? लगभग 7 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है। भारत का प्रायद्वीपीय पठार जो है 7 लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के प्रायद्वीपीय पठार का आकार किस प्रकार का है? भारत के प्रायद्वीपीय पठार का आकार जो है वो किस प्रकार का है? तो हम जानते हैं सभी, त्रिभुजाकार है वो, है ना। त्रिभुजाकार क्या, उल्टे त्रिभुज का आकार का है ना, उल्टे त्रिभुज के आकार का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रायद्वीप पठार जो है उसकी औसत ऊंचाई कितनी है? भारतीय प्रायद्वीपीय पठार की जो औसत ऊंचाई है वो कितनी है? तो वो हम जानते हैं 600 मीटर ऊंचा है। अधिकतम ये 1800 किलोमीटर लंबा और 1400 किलोमीटर चौड़ा है। ये 1800 किलोमीटर लंबा और 1400 किलोमीटर चौड़ा भी है। 600 मीटर इसकी औसत ऊंचाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार भारत के किन राज्यों में स्थित है? भारतीय प्रायद्वीपीय पठार जो है भारत के किन राज्यों में है? ये दक्षिणी पूर्वी राजस्थान से होते हुए गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल में आंशिक रूप से है। ये केरल के अंदर ये आंशिक रूप से है और बाकी सभी में दक्षिणी पूर्वी राजस्थान, गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल, लगभग भारत के दक्षिण के मैक्सिमम हिस्से में भारतीय प्रायद्वीपीय पठार फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार का विस्तार दक्षिण में कहाँ तक है? भारतीय प्रायद्वीपीय पठार जो है उसका विस्तार में दक्षिण कहाँ तक है? नाम क्या है उस जगह का? तो उस जगह को बोलते हैं कुमारी अंतरीप। कुमारी अंतरीप तक भारतीय प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है और उत्तर में ये विंध्याचल श्रेणी तक है। यानी कहें कि जब आपको पता है प्रायद्वीपीय पठार आकार कैसा बनाता है? उल्टा त्रिभुज बनाता है। कैसा बनाता है? उल्टा त्रिभुज बनाता है। तो जो इसका आधार है वो उत्तर में होगा और उत्तर में है तो उत्तर में जो है विंध्याचल श्रेणी जो इस त्रिभुजाकार प्रायद्वीपीय पठार का आधार बनाता है और जो शीर्ष है वो कुमारी अंतरीप है। ठीक है, तो भारतीय प्रायद्वीपीय पठार का विस्तार दक्षिण में कहाँ तक है? कुमारी अंतरीप तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार को भौगोलिक आधार पर सामान्यतः किस प्रकार विभाजित किया जाता है, कितने भागों में विभाजित किया जाता है? तो भारतीय प्रायद्वीपीय पठार तीन भागों में विभाजित है, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट और दक्कन का पठार। पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट और दक्कन का पठार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सह्याद्री की पहाड़ियां किसे कहा जाता है? सह्याद्री की पहाड़ियां किसे कहा जाता है? क्रमिक श्रेणी, क्रमिक श्रेणी का मतलब क्या है? ये लगातार हैं, इनका बीच में जैसे क्या है, पहाड़ चलते हैं फिर बीच में गैप आ जाता है, है ना, अंतराल आ जाता है, फिर चलते हैं फिर अंतराल आ जाता है, तो ऐसा नहीं है, ये क्रमिक पहाड़ियां हैं, ये सीधी मतलब रेगुलर चल रही हैं। ये तो सह्याद्री की पहाड़ियां किसे कहा जाता है? पश्चिमी जो घाट है उसको सह्याद्री की पहाड़ियों का मैक्सिमम हिस्सा सह्याद्री की पहाड़ियां हैं, तो इसलिए पश्चिम घाट को कॉमन तौर पे सह्याद्री की पहाड़ियां भी कह दिया जाता है। दक्षिण के जो पठार है का जो पश्चिम किनारा है, दक्षिण के पठार का जो पश्चिमी किनारा है वो क्या है? सह्याद्री की पहाड़ियां हैं या पश्चिमी घाट कहा जाता है। और ताप्ती घाटी से कुमारी अंतरीप तक इसका विस्तार है। कहाँ से कहाँ तक है? ताप्ती घाटी से कुमारी अंतरीप तक ये सह्याद्री की पहाड़ियां फैली हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीलगिरी की पहाड़ियां भारतीय प्रायद्वीपीय पठार के किस भाग का हिस्सा हैं? देखिए इसके बारे में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा क्योंकि बुक्स में प्रॉपर तरीके से मेंशन नहीं किया है कि किस जगह का हिस्सा है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि नीलगिरी की जो पहाड़ियां हैं भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में किस जगह का हिस्सा है, वो पश्चिमी घाट का हिस्सा है। नीलगिरी की जो पहाड़ियां हैं वो पश्चिमी घाट के हिस्सा हैं। जो आपकी सह्याद्री की पहाड़ियां का जो दक्षिणतम बिंदु है वो पश्चिमी घाट में नीलगिरी की पहाड़ियां ही हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में पश्चिमी घाट की औसत ऊंचाई कितनी है? भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में पश्चिमी घाट की औसत ऊंचाई कितनी है? देखिए औसत ऊंचाई काफी मायने रखती है, 1000 मीटर है इसकी। पश्चिमी घाट की जो औसत ऊंचाई कितनी है? 1000 मीटर है। और ये चीज मायने क्यों रखती है? क्योंकि जब पठार की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि सामान्य समतल से वो ऊंचा है, और ऊंचा है तो उसका औसत ऊंचाई के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। तो ऐसी स्थिति में हमें पता होना चाहिए कि इनकी औसत ऊंचाई कितनी है। तो पश्चिमी घाट की जो औसत ऊंचाई वो 1000 मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? भारतीय प्रायद्वीपीय पठार जो है उसमें पश्चिमी घाट की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? तो वो है अनाईमुड़ी, जो 2695 मीटर ऊंची बताई जाती है। अनाईमुड़ी 2695 मीटर ऊंची है और ये कहाँ पे है? पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भोर घाट, थाल घाट और पाल घाट जो दर्रे हैं, दर्रे आप जानते हैं, हमने पढ़ा है पिछली क्लास में। तो भोर घाट, थाल घाट और पाल घाट जो दर्रे हैं भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में किस भाग का हिस्सा है? किस भाग का हिस्सा है? हम जानते हैं ये पश्चिमी घाट के दर्रे हैं। कहाँ के दर्रे हैं ये? पश्चिमी घाट के दर्रे हैं, भोर घाट, थाल घाट और पाल घाट। और ये पूर्वी घाट से जाकर मिल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के पूर्वी घाट का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? भारत का जो पूर्वी घाट है उसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो उत्तर में महानदी से लेकर दक्षिण में नीलगिरी पर्वत तक, जो कि नीलगिरी पर्वत किसका हिस्सा है? मैंने बताया था आपको, वो किसका है? पश्चिमी घाट का हिस्सा है। तो उत्तर में महानदी से स्टार्ट होकर दक्षिण में नीलगिरी पर्वत तक ये फैले हुए हैं। लेकिन इसकी एक विशेषता है, ये अक्रमिक श्रेणी है, यानी इन जो पहाड़ियां आती हैं या फिर इनका जो घाट हैं, जो पहाड़ियां हैं छोटी छोटी, इनके बीच में अंतराल बहुत आ जाता है। क्यों आ जाता है? क्योंकि नदियों का बहुत बहाव जो होता है, एक्चुअल में जो पठार है आपका, जो मूल पठार है उसका जो ढलान है वो सामान्य तौर पर पूर्व की दिशा की तरफ है। तो इस स्थिति में नदियां इस साइड की तरफ बहती हैं, तो पूर्वी घाट के कटाव बहुत ज़्यादा होता है। तो इसकी वजह से ये जो श्रेणियां हैं ये अक्रमिक हो गई हैं, बीच में इसमें कटाव हो गया है। तो जो अक्रमिक श्रेणियां हैं नदियों के बहाव के कारण बनी है और ये उत्तर में महानदी से दक्षिण में नीलगिरी पर्वत तक फैला हुआ है पूर्वी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के पूर्वी घाट का विस्तार कितनी लंबाई में है? भारत के जो पूर्वी घाट है वो विस्तार कितनी लंबाई में है? तो ये लगभग 800 किलोमीटर लंबा है और पूर्वी तट के समानांतर फैला हुआ है। जो पूर्वी तट है इस भारत का, तो उसके बिल्कुल समानांतर चल रहा है ये लगभग 800 किलोमीटर है। और इसकी औसत ऊंचाई जो कि काफी इंपॉर्टेंस रखती है, औसत ऊंचाई पूर्वी घाट की क्या है? 600 मीटर है। कितनी है? 600 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार के किस भाग का निर्माण लावा द्वारा हुआ है? भारतीय प्रायद्वीपीय जो पठार है उसके किस भाग का निर्माण लावा के द्वारा हुआ है? तो हम जानते हैं दक्कन का पठार है जो वो लावा निर्मित है। पूर्व में जो समय था उसमें लावा से ये बना था और इसी वजह से इसकी जो मिट्टी है वो काली मिट्टी है। और हम ये जानते हैं कि काली मिट्टी किस फसल के लिए उपजाऊ होती है? वो कपास के लिए होती है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है। काली मिट्टी कपास की फसल के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। तो दक्कन का पठार है, इसकी मिट्टी काली पाई जाती है। और क्यों पाई जाती है? क्योंकि ये लावा निर्मित क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में स्थित काली मिट्टी किस फसल के लिए सबसे उत्तम मानी जाती है? भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में स्थित काली मिट्टी किस फसल के लिए सबसे उत्तम मानी जाती है? तो हम अभी इसके बारे में बात ही कर रहे थे, कपास की जो फसल है उसके लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है काली मिट्टी, और यहाँ कपास की फसल काफी मात्रा में की जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्कन का पठार कितने क्षेत्रफल में विस्तारित है? दक्कन का जो पठार है वो कितने क्षेत्रफल में है? दक्कन का जो पठार है वो लगभग 5 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। लगभग 5 लाख वर्ग किलोमीटर में दक्कन का पठार फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्कन का पठार भारत के किन राज्यों में विस्तारित है? दक्कन का पठार भारत के किन राज्यों में है? तो वह है, आप जानते हैं, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में भी है ये, गुजरात में, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक क्षेत्रों में दक्कन का पठार फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्कन का जो पठार है उसकी औसत ऊंचाई कितनी है? देखिए औसत ऊंचाई आपको याद होनी चाहिए। दक्कन के पठार की औसत ऊंचाई कितनी है? वो है 600 मीटर। दक्कन के पठार की औसत ऊंचाई 600 मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्कन के पठार से नदियां सामान्यतः किस दिशा में बहाव रखती हैं? दक्कन के पठार से नदियां सामान्यतः किस दिशा में बहाव रखती हैं? तो देखिए दक्कन का जो पठार है, प्रायद्वीपीय पठार का मूल हिस्सा जो है, इसमें आपको पता है कि इसमें बहाव पूर्व दिशा की ओर है, क्योंकि सामान्यतः नदियां कहाँ बहती हैं? पूर्व दिशा की ओर ही बहती हैं। तो इस वजह से इसका पूर्व दिशा की ओर बहाव है, पूर्व दिशा की ओर नदियां सामान्य तौर पर बहती हैं, क्योंकि ढलान इसका इसी तरफ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ का पठार, मैसूर का पठार, रॉयल सीमा का पठार, तेलंगाना का पठार, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार किस भाग का हिस्सा है? ये जो पठार हैं, छत्तीसगढ़ का पठार, मैसूर का पहाड़, रॉयल सीमा का पठार, तेलंगाना का पठार, ये भारतीय प्रायद्वीपीय पठार के किस भाग का हिस्सा है, किस जगह का हिस्सा है? तो हमें पता है ये सारे दक्कन का पठार के हिस्से हैं, जिनको नदियों ने अलग अलग टुकड़ों में बांट दिया है। दक्कन के पठार को जब नदियों के द्वारा अलग अलग हिस्सों में बांट दिया गया, इस वजह से इन पठारों को अलग अलग रूप में जाना गया। छत्तीसगढ़ का पठार, मैसूर का पठार, रायलसीमा का पठार, तेलंगाना का पठार, ये सब दक्कन का पठार का ही हिस्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंचमढ़ी, महाबलेश्वर, उड़गमंडम जिसे ऊटी भी कहा जाता है, जैसे पर्यटन स्थल हैं, भारत के किस भौगोलिक भाग का हिस्सा है? पंचमढ़ी, महाबलेश्वर, उड़गमंडम जिसे ऊटी भी कहा जाता है, ये पर्यटन स्थल जो है भारत के किस भौगोलिक भाग का हिस्सा है? तो हम जानते हैं ये भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में पाए जाते हैं। भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में ये सभी पर्यटन स्थल पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में स्थित मानसूनी वनों में सामान्यतः कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? भारतीय प्रायद्वीपीय पठार में स्थित मानसूनी वनों में सामान्यतः कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? तो कौन से पाए जाते हैं? सागवान, शीशम और चंदन आदि। ये ऐसे हैं, यहाँ पर इन वृक्षों के वन पाए जाते हैं, मानसूनी वन होते हैं ये, है ना।
और इसी के साथ आपका जो प्रायद्वीपीय पठार का जो कंटेंट है वो समाप्त होता है। तो इसी चैप्टर में जो नेक्स्ट पार्ट है वो है आपका समुद्र से संबंधित, समुद्र तटीय मैदान जो हैं आपके और समुद्री द्वीप समूह हैं। और उसके बाद हम राजस्थान के बारे में भी बात करेंगे। तो अभी आपका ये चैप्टर थोड़ा सा और बाकी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो के साथ बहुत जल्द। तब तक के लिए बच्चों thank you.